नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आज हम आपको 10 उपाय बता रहे हैं। ये जो 10 उपाय करेगा वह धनवान बनेगा। 10 उपाय हैं धनवान बनने के अचूक, इसे कोई नहीं काट सकता। 10 उपाय हैं, नोट कर लेना। उससे पहले कुछ बात हम बता दें, विश्वास ही फलीभूत होता है, विश्वास नहीं है तो कुछ भी नहीं है। जैसे जो जैसे देखता है वो वैसे ही बोलता है, जिसने जैसा समझा वैसे ही बोलते हैं। अब धनवान बनने के दस उपाय सुनो। हमने अनुभव किए हैं, कई भक्तों को देखे हैं। अचूक उपाय धनवान बनने के अचूक उपाय। पहला उपाय, देहली पूजन। रोज अपने दरवाजे के देहली को साफ करके पवित्र करके रखो। देहली पर गौ माता के गोबर से जरूर पोतो। देहली पूजन करोगे, देहली पर पवित्रता रखोगे तो लक्ष्मी जी का प्रवेश होगा आपके घर में। दूसरा उपाय, गाय को प्रतिदिन रोटी और गुड़ खिलाएं। पहले रोटी जो बने वो गौ माता को खिलाएं, उसमें गुड़ जरूर डाल दें। ये दूसरा उपाय है। जो अपने भोजन की पहली रोटी गाय को खिलाता है उसके घर की लक्ष्मी कभी नहीं भागती। तीसरा उपाय, शुक्रवार के दिन एक अचूक उपाय करें। शुक्रवार के दिन एक अचूक उपाय, यानी कि शुक्रवार को पाँच कौड़ी लें। कौड़ी थोड़ी सी केसर, चांदी का एक सिक्का, चांदी का ना हो तो तांबे का सिक्का ले लें। लाल रंग के कपड़े में बांध दें। अष्टलक्ष्मी जो हमने आठ लक्ष्मियों के नाम लेकर, यानी कि आपको पता होगा तो उनका नाम ले लें, माता जी के अष्ट नाम लेकर पूजन करें और उस कपड़े को बांधकर लाल अथवा पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख दें। कभी भी धन आपकी तिजोरी से नहीं भागेगा। चौथा उपाय, शुक्रवार को अन्नदान जरूर दें, भले ही जो दाने दें, यानी कि चाहे कोई भी दाने दें, एक किलो दें, पाँच किलो दें, यानी कि कहीं पर भंडारा हो रहा है, चल रहा है, चावल दान कर दें, आटा दान कर दें, तिल दान कर दें। अमावस्या को तिल जरूर दान दें। शुक्रवार को जो अन्नदान देता है उसके घर पर कभी लक्ष्मी घटती नहीं। पांचवा अचूक उपाय, प्रतिदिन लक्ष्मी नहीं तो यानी कि प्रतिदिन नहीं तो शुक्रवार के दिन पीपल का पूजन करें और पीपल की जड़ में दीपक जरूर जलाएं। जो ऐसा करता है उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं पड़ती। छठवां उपाय सुनो। छठवां उपाय, बुधवार के दिन गणेश भगवान का पूजन करें, गुड़ और चने का प्रसाद लगाएं और उस प्रसाद को कन्याओं में बांट दें और बाकी प्रसाद आप स्वयं खा लें। ऐसा करने से आपके घर पर धन की कमी नहीं होगी। सातवां उपाय, कमल गट्टे की माला से शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप करता है जो उसके घर से कभी भी लक्ष्मी नहीं भागती। बीज मंत्र सुनो। बीज मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय कमलालय नमः। इस मंत्र का यानी जाप करें।
उसके घर में कभी भी लक्ष्मी जी कभी भी घर से नहीं भागती हैं। आठवां उपाय, दीपावली, होली और दशहरा तीन पर्व पर अपने घर पर एक न एक अनुष्ठान अवश्य करवाएँ। अगर आप धनवान अमीर हमेशा बने रहना चाहते हैं तो कई बार व्यक्ति धनवान तो बन जाता है, फिर घाटे में पहुंच जाता है और जो यानी कि समान अवस्था में ऐसा बना रहना चाहता है तो बढ़ना चाहता है तो दीपावली, होली, दशहरा के दिन श्री सूक्तम अथवा विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करवा करके ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों से अनुष्ठान करवाएं तो वो कभी भी दरिद्र नहीं हो सकता। नौवां उपाय, प्रतिदिन माँ लक्ष्मी और नारायण का पूजन करके 108 कमल चढ़ाएं। कमल ना हो तो लाल पुष्प चढ़ाएं। यानी कि संकेतों के द्वारा भी चढ़ा सकते हैं, यानी कि हो, जितना हो सके उतना चढ़ा दें, अगर हो सके तो ज़रूर चढ़ाएं। 108 108 कमल चढ़ाएं, नहीं तो आप यथाशक्ति जितनी आपके पास संभव हो सके उतना चढ़ाएं। शुक्रवार को चढ़ाएं तो कभी दरिद्र नहीं रहता वो व्यक्ति। दसवां उपाय, गन्ने के रस से जो शुक्रवार के दिन लक्ष्मी नारायण श्री सूक्तम का पाठ बोलते हुए अभिषेक करता है, उसके घर पर कभी भी दरिद्रता नहीं रहती। वो धनवान बनने के दस, यानी ये जो हमने उपाय बताए हैं ये धनवान बनने के दस अचूक उपाय हैं। इससे व्यक्ति की गरीबी दूर हो जाती है, किस्मत चमक जाती है। तो गरीबी दूर करने के दस चमत्कारिक उपाय जिसने भी किए वह उपाय, ये उपाय उसके बारे न्यारे हो गए हैं और जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं हुई है। माँ लक्ष्मी कृपा हमेशा बनी रही है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो बेहद पसंद आई होगी, तो इसे लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।